बंगाल की खाड़ी में सक्रिय चक्रवात से उत्तर प्रदेश में नमी बनी हुई है, जिससे कोहरा और धुंध आगामी दो दिनों तक बरकरार रहेगा। इससे सुबह और शाम दृश्यता कम रहेगी और वाहन चालकों को परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अगर कानपुर की बात करें तो आज सुबह पाँच बजे 700 मीटर ही दृश्यता रही। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी हवाओं के चलने से दिन में पारा गिरेगा और सर्दी बढ़ेगी। चंद्रशेखर आजाद कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर एस एन सुनील पांडेय ने बुधवार को बताया कि बांग्लादेश और आसपास के इलाकों पर चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। पश्चिमी विक्षोभ उत्तरी ईरान और उससे सटे अफगानिस्तान के हिस्सों पर है। इससे उत्तर प्रदेश के गंगा के मैदानी इलाकों समेत अधिकांश जनपदों में पर्याप्त नमी बनी हुई है और धुंध व कोहरा सुबह शाम भीषण रूप ले रहा है। विश्वविद्यालय के वैधशाला के अनुसार आज कानपुर में सुबह पाँच बजे दृश्यता 700 मीटर तक पहुंच गई थी, जिससे सामने कोई भी चीज नहीं दिख रही थी। ऐसे में सड़क पर चलने वाले वाहन चालकों के लिए मुसीबत खड़ी हो गई। अभी आगामी दो दिनों तक ऐसा ही मौसम बना रहेगा और दिन में धूप निकलने से ही धुंध व कोहरा छटेगा। यही नहीं, उत्तरी पश्चिमी हवाओं के चलने से सर्द हवाएं उत्तर प्रदेश में आ रही हैं, जिससे तापमान में गिरावट होगी और सर्दी में बढ़ोतरी होगी। हवाओं की दिशाएं उत्तर पश्चिम रहीं, जिनकी औसत गति एक दशमलव तीन किलोमीटर प्रति घंटा रही। मौसम पूर्वानुमान के अनुसार अगले पाँच दिनों में आसमान में हल्के से मध्यम बादल छाए रहने के आसार हैं। बारिश की कोई संभावना नहीं है तथा प्रातःकाल एवं रात्रि के समय ठंड, धुंध एवं घने कोहरा छाए रहने के आसार हैं। हालांकि सुबह दस बजे के बाद हवाओं की गति बढ़ने से कम होने की संभावना है।